गुड मॉर्निंग सुबह के नौ बच के बारा मिनट हो रहे हैं इस वक्त और अभी हम आए हैं अपने घर से लगभग एक डेड़ किलोमीटर के दूरी पे और रोज वो हम वीडियो अपलोड करते हैं बस उसके जस्ट नीचे मैं आपको मेपस के जरिये दिखाना चाहूंगा कि इस वक्त हम कहां पे हैं और इधर देख सकते हैं यह हम जो इसमें टमाटर की ठरहा लगाई हुए हैं और अभी त्यार होने ही वाला है जगाने लाइक हो जाएगा और यह जो पीछे देख रहे हैं यह सारा प्लांड में जो हम टमाटर लगाएंगे लेकिन टमाटर जो है काफी कम उपज हुआ है तो हमको लगता है कि और ठरहा करने की ज़रत हो सकती है क्योंकि अभी इसमें देख सकते हैं तो अभी मैं देख रहा हूं यहां पे तो टमाटर जो है काफी कम उपज हुई है जैसे आपको दिखाना चाहेंगे बेक कैमरे से जैसे यह रहा हम लोग का अभी चलते हैं बड़ी मालोग के घर तरफ दिखाएंगे लोग का घर कैसा है उनकी लाइप स्टाइल कैसा है ठीक है तो वीडियों बने रहेगा दोस्तों नमस्कार में करम दूरुए आप सब का स्वागत करते हैं और एक नए वीडियो में और इधर बड़ी मा जो है मिर् सब्सक्राओंगे वागत कि करी दिखें फ्रफ उनकी फेलिए लिए लिए केरा कहां पेह केरा सागरांधिला सागरांधिला कि अपर इस ता भी कहां ली जान आओ कि वहाँ अ, एख़ा पहँ आप कर्मान के लिए गहना होगी इस तेका रही है कि यह इधर है हम लोग के बड़ी मालोक का घर जैसे यह देख सकते हैं अभी हम बाड़ी के तरफ है अभी अंदर घुश के आप लोग को दिखाएंगे कि हम लोग के गाओं में घर जो है किस परकार के होते हैं हाला कि यह घर जो है हम लोग के गाओं से काफी आउट एरिया में है मनलब रात विकाल कुछ परिशानी हो जाती है तो तो मनलब काफी परिशानी का सामना करना पड़ता है यहां ठीक से मनलब लाइट भी यहां तक नहीं पहुंच पाई है ना अन्या सुइधा कुछ भी मनलब यहां से मनलब घर तक आने के लिए भी रोड भी ठीक तरीका से नहीं है तो इन लोग के लिए मदलब काफी कटनाई का सामना करना पड़ता है जैसे आपको मैंने पहले भी बता चुका हूं कि हम इधर ही जब वीडियो अपलोड करने आते हैं तो इधर ही आते हैं तो उसके नीचे ज़स्ट नीचे यह घर जो है इस दित है तो अभी यह रहा हम अभी ब आगन शब्रफ जाने के लिए और यह उनलोग के घर का जो रास्ता तरफ जाता है काफी पगडंडी रास्ता है तो यह रहा हम अपने बडी मालोक के घर घुश गए है जैसे देख सकते हैं अभी हम अगन पे खड़े हैं और इधर बैलसब जो हम लोग कोठा बोलते हैं वो इधरी है कोठा और यह रहा आंगल और यह रहा उन लोग का घर कुछ इस परकार से हैं अग्ये अधर बड़े पापा और इधर घर इधर की चनरूम और यह रही छोटी सी गुड़िया मुनगी भाजी इधर छटीन कर रहे हैं काफी प्रोटीन मिलता है सब्जी से तो अभी हम बैठ गए हैं चार पई हा बोला जाता है इसको खाटी भी बोलते हैं ल रही है हां कहरी है तो ही पर बैठे हैं और देख सकते हैं गाओं में इसी परकार की घर होती है और इधर भाईया जी हैं वो सब्जी की त्यारी कर रहे हैं अभी हम खाट पर बैठे हुए हैं यह देख सकते हैं यह किचन रूम और वी शन वास तो यह दो और हडिया यह देखो यह हडिया राइस बीर बने गाई है सब अरे यह तो घुर घुर के देख रही हैं गुर घुर के देख रही हैं बोल सपना कुछ तो बोल तो अभी जो हम बड़ी मालों के घर तरफ गए थे तो हम कोई चीज मिल गया यह देखो देशी केला तो भाई इसको तो खाते हैं अभी क्योंकि भूग भी लग रही है मजा जाएगा देशी केला मतलब कोई केमिकल नहीं इसमें तो यह रहा केला लब इदर गए तो काफी फैदा हो गया देशी केला मजा आ गया तो चलते हैं अभी घर की ओर तो अभी इस घाट को हमको दोड़ के चड़ना है तो इस्टार्ट पूलते हैं पूलते हैं पूलते हैं No, I don't wanna waste what's left And on and on, we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on, we'll go